हलो मैं आपको आज बताने वाला हूँ डिप्रेशन और निरो लिंग्विस्टिक प्रोग्रामिंग इसका क्या संबंध है और एनल्पी से डिप्रेशन कैसे ठीक किया जा सकता है निरो लिंग्विस्टिक प्रोग्रामिंग मतलब भाष्या से अपने ब्रेन का प्रोग्रामिंग कैसे करना और उसे डिप्रेशन कैसे अच्छा करना उसके बारे मैं आज बात करने वाला हूँ तो स्वागत है आप सबका हमारे चैनल में मेरा नाम है डॉक्टर दिपक केड़ेकर मैं मनोविकार सेख्स रोग संब्मोवन तता व्यसन मुक्ती तग्यों महराष्ट में आकोला में प्रैक्टिस करता हूँ हमारे यह दो हॉस्पिटल है जिसमें हम मनोरोगन तता व्यसनी लोगों को रिस्तारों के साथ में भरती करते हैं और दूसरा हॉस्पिटल है जहां मनोरोगन तता व्यसनी लोगों को हम बिना रिस्तार भरती करते हैं काफी सारे पेशेंट डिप्रेशन के मेरे पास में आते जो बोल देम को दवा नहीं होना और बिना दवाई का अच्छा करो तो उनके लिए क्या किया जा सकता उसके बारे में मैं आपसे बात करने माला हूँ यह निरो लिंग्विस्टिक प्रोग्रामिंग है यह कंसेप्ट रिचर्ड बैंडलर करके साइंटिस्ट थे और जॉन ग्राइंडर करके उनके दोस्त थे उन्होंने मिलके निरो लिंग्विस्टिक प्रोग्रामिंग की शुरुवात किया और इसमें brain का programming कैसे करना भाशा के साथ उसके बारे में चर्चा कई हुई है उन्हें बता हुआ है कि जो भी हम है जो भी बाहर देखते है वो inside out है जो भी अंदर है वो बाहर देखता है वैसे हमको दो mind है एक है conscious mind और एक है subconscious mind conscious mind जो है मतलब जागूरत मन जो है वो है दस ठका और subconscious mind जो है वो है 90 परसेंट और समझने के लिए बर्व के चट्टान समूंदर में है तो वो चट्टान जो है बर्व की तो जो भाग पानी के उपर दिखता है वो है 10 ठका और पानी के नीचे जो रहता है वो है 90 डका तो समझने में आपको आसान हो जाएगा अब क्या होता है कि हम जो भी चीज बाहर के बातार में देखते है तो वो हमारे पाँच सेंसे से अंदर दिमाग में जाती है subconscious mind में मतलब एक तो आख से जाएगी vision एक तो कान से जाएगी audition एक तो स्पर्ष से जाएगी कानेस्थेटिक sensations स्पर्ष तो इस बाइन आख से जाएगी सुगन और पाँचवा है जीवा से जाएगी मतलब टेस्ट तो ये पाँच तरह से कोई भी information हमारी दिमाग में जाती है subconscious mind में जाती है और subconscious mind में पूस्टोर की जाती है मगर जैसी बाहर घटित हो रही है वैसी subconscious mind में जाती नहीं उसमें क्या होता है कि जो दिखता है जो अंदर जा रहा है उसमें का कोई भाग निकल जाएगा कोई भाग को तोड, मरोड करके अंदर जाएगा, कुछ भाग को एक जनरलाइजेशन किया जाएगा सरसामन्य रूप से उसको जनरलाइस करके अंदर जाएगा उसका कुछ अर्थ लगा के वो अंदर जाएगा उसके कुछ कहानी बना के वो अंदर जाएगा कुछ past के experience है अनुभवे past के उसको लेके वो अंदर जाएगा कुछ विश्वास है उसको लेके अंदर जाएगा कुछ कहानी हमने बना के रखे उसको लेके अंदर जाएगा मतलब जो बाहर हो रहा है वह ऐसा पूरा के पूरा हमारे subconscious mind में अंदर जाएगा नहीं वो तोड़ मरोड के अंदर जाएगा और वो एक represent हो जाएगा subconscious mind में जिसको NLP के भाषा में बोलते है परसनल इंटरनल रिप्रेजेंटेशन PIR और वो जब PIR हो है मतलब जो भी बाहर से हो रहा है उसका एक अंदर एक छाप पड़ी हुए है कि imprinting हो चुका है और जो भी अभी उसका अर्थम ने लगाया जो भी imprinting हो गया है जो भी उसका का मीनिंग है जो भी उसकी story है अंदर बेटबाई टीवी है अभी वहां से निकलती है body state मतलब physiology वहां से आएंगे facial expression वहां से आएंगे हमारी movements वहां से motor movement आएंगी हल चला जाएंगी चेरे के हाँ आव आजाएंगे voice cut होना जाएंगा मतलब वहां से बॉडिली स्टेट बनती है और PIR personal internal representation और बॉडिली स्टेट यह दोनों मिलके बनती है mental state मांसिक अवस्था मन की अवस्था और मांसिक स्टेट मेंटल स्टेट जो है वो mental state से हमारे behavior दीखते है हमारी वरत्रणुक कैसी है हमारा वरताओ läईंगा वह दिखता है वो हमारे attitude में आएंगा हमारे behavior में आएंगा हमारे सोच में आएंगा जो भी दिखता हो behavior है और जैसा behavior होंगा वहां से हमको outcome तका results में लेंगे तो हमको depression को ठीक करना है और बिना दवाई का ठीक करना है तो हमको एक तो PIR बदलना पड़ेगा मतलब personal internal representation जो है इसको alter करना पड़ेगा या फिर behavior को alter करना पड़ेगा या फिर mental state को alter करना पड़ेगा या फिर bodily state को alter करना पड़ेगा फिर जो भी घटक है इसमें इसके उपर अल्ला बोल करना पड़ेगा इसके उपर प्रभाव डालना पड़ेगा और वो यह दी प्रभाव डालते है तो PIR बदल जाएगी परसनल इंटरनल रिप्रेसेंटेशन जो विचार क्योंकि विचार उनसे आचार और उचार होता है तो विचार बदल जाते है तो वहां से mood जो है emotions वो बदल जाएगे और वहां से depression ठीक हो जाएगा तो आप समझ लेते हैं कि जो भी बाहर से अंदर जा रहा है उसको अंदर कैसा डाल रहे है और जो भी अंदर गया हुआ है उसको हम कैसा बदल सकते हैं और वो भी बदलना है भाशा से और उसकी treatment निरो लिंग्विस्टिक प्रोग्राम में होती है NLP में होती है NLP NLP पे हम एक तो PIR बदलते है मतलब personal internal representation बदलते है या body state बदलते है या mental state बदलते है और वहां से depression का इलाज होता है तो इसके लिए फिर cognitive behavior therapy है इसके लिए rational emotional behavior therapy है इसके लिए NLP के अलग-अलग techniques है इसके लिए सम्मोह नुक्चार है और जो लोग भोलते कि ने हमको जल्दी फाइदा होना है जल्दी फाइदा चाहिए क्योंकि depression का एक थेरी जो है वो भी है कि दिप्रेशन मेंटल स्टेट से होता है उसके साथ साथ chemical imbalance से भी होता है वो दिने हमारे chemical imbalance हम गुली रहने को तैयार है chemical imbalance स्थिक करको जल्दी जल्दी अच्छा हो सकता है तो उसके दवाई भी है और जो दवाई लेते नहीं है उनको psychotherapies सम्मोह नुक्चार मतलब हिपनो ते स्ट्रेशन होंगा एसा स्ट्रेशन कि 25 से चालीस ठका लोगों को डिप्रेशन है और कभी ना कभी दिखाए जयता है सिंपगे में आपके आज बागे में कितने सारे लोग होंगे कि जिनको depression है मगर वों बोलते भी नहीं अंदर अंदर जैंडर चल रहा है मन ँदा सिंत है क को अच्छा लगता नहीं है निराशा आती है से कभी सारी दिन पर में इमोशन बदल देरें उनको जरूर वीडियो शेर करो सब्सक्राइब करो आपको अच्छा लागा तो लाइक करो आप बेल का बटन दबाएंगे ना तो आपको मेरा वीडियो सबसे पहले पोच जाएगा तो आप जरूर आपके ग्रूप में शेर कर दीएगा हमारा जो मिशन है वह सब के लिए मानसिक स्वास्त है और वहसन मुक्त भारत उसके लिए आपका भी हाथ लग जाएगा तो थैंक्यों वेरी मच्छ